भारत की सबसे बड़ी पंचायत एवं लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर, भारत का सबसे पवित्र स्थल लोकसभा के पटल का ओवैसी ने अपमान किया है। उस पवित्र स्थल पर विदेशी राष्ट्र का जयगान, हमायती नारा लगाना असंवैधानिक है। भारत की संविधान की धारा 102 बटा डी के अनुसार विदेशी राष्ट्र का हिमायती नारा लगाना असंवैधानिक, असंसदीय है। ये डिस्क्वालिफिकेशन के लिए जो धाराएँ हैं उसमें से एक 102 डी है। वैसी की ऐसी घटिया असंवैधानिक विदेशी गुणगान करने वाली ये कार्रवाई दुर्भाग्यपूर्ण है, निंदनीय है और इस पर कठोर कार्रवाई होनी चाहिए। ओम बिरला भारत की लोकसभा के सदन के लिए दूसरी बार स्पीकर चुने गए हैं। ये स्वागत योग्य कदम है। दूसरी बार पूर्ण बहुमत से चुने जाना उनकी योग्यता और उनके द्वारा सदन को किस कुशलता से चलाया गया है उसका आज उनको वोट जो दिया है उसका प्रमाण है। ये बधाई योग्य कदम है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व की एनडीए की एकता और गठबंधन की शक्ति का भी ये परिणाम है, पर्यायवाची है। एनडी, एनडीए की तीसरी बार की नरेंद्र मोदी जी की सरकार पहले की तरह 10 वर्षों में जो दो सरकारें मजबूती से चली, गरीब युवाओं, महिलाओं, किसानों के लिए उन्होंने ऐतिहासिक कार्य किए हैं, वो कार्य आगे भी जारी रह गएंगे और गरीबी उन्मूलन के अपने बनाए हुए नरेंद्र मोदी जी के रिकॉर्ड नरेंद्र मोदी जी इस तीसरे वर्ष में दोबारा उसको उससे आगे जाकर काम करेंगे। पूरे तथ्य, प्रमाणों और आपस की व्हाट्सएप की चैट के आधार पर पूर्ण सबूतों को देखकर ही ईडी ने शराब घोटाले में घूसखोरी करने के कारण अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया था और न्यायालय ने खुद टिप्पणी करते हुए कहा था कि prima facie Kejriwal as a president Aam Aadmi Party और एज ए सीएम Delhi दोनों ही स्थितियों में शराब घोटाले के मुख्य साजिशकर्ता हैं। सीबीआई निष्पक्ष जाँच एजेंसी है, जाँच होनी चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए। शराब घोटाले की बड़ी लूट हुई है, गरीबों को लूटा गया है, टैक्स पेयर्स मनी को लूटकर अपने political मोटिव्स को पूरा करने के लिए लगाया गया और उसके लिए केजरीवाल पूर्णतः जिम्मेवार दिख रहे हैं। हर दोषी पर कठोर कार्रवाई होनी चाहिए। सीबीआई के द्वारा गिरफ्तारी करना एक स्वागत योग्य कदम है।